हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे होममेड चिली सॉस। तो चिली सॉस बनाना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम हमने मोटी वाली मिर्च को लिया है। ये पलिया वाली मोटी मिर्चें हैं, ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती हैं तो इससे हम चिली सॉस बनाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी हमने कटिंग कर ली है। तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम मिर्च ली है और इसको हमने अच्छे से धो लिया है और इसको कट कर लिया है। तो यहाँ पर हम तीखी वाली मिर्चें लेंगे तो इसमें हम चार से पाँच तीखी वाली मिर्च को ऐड करेंगे और इसको भी हम कट कर कर इसी में मिक्स कर लेंगे। आप पतली वाली मिर्चों से भी चिली सॉस बना सकते हैं। यहाँ पर हमारी मिर्चें कट हो गई हैं। तो यहाँ गैस पर हम एक पैन को रख देंगे और उसमें एक चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम आधा चम्मच ज़ीरा डालेंगे और ज़ीरा हमारा क्रैकल हो जाएगा तो फिर हम इसमें अपनी कटी हुई मिर्चों को डाल देंगे और इनको एक से दो बार हम अच्छे से चला लेंगे। तो यहाँ पर हमने ली हैं पंद्रह से बीस कलियाँ लहसुन की, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और यहाँ पर हमने आठ दस टुकड़े रख के लिए हैं। इनको हमने छोटा छोटा टुकड़ों में कट कर लिया है, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें हम एक कटोरी पानी को ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम पाँच मिनट के लिए ऐसी खुला पका लेंगे। तो आप इसको ढककर भी पका सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको खुला ही पकाया है। यहाँ पर मिर्चों का पानी पूरी तरीके से सुखा देना है। मिर्चों में हमारे पानी नहीं रहना चाहिए। और इसको अब हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो ठंडा होने से पहले इसमें हम एक चम्मच चीनी को डालेंगे और यहाँ पर हम एक से डेढ़ चम्मच नमक डालेंगे और नमक डालकर इसको ढककर रख देंगे, जिससे चीनी हमारी मेल्ट हो जाएगी और नमक और चीनी जो है मिर्चों में अच्छे से पानी को छोड़ देगा। तो यहाँ पर हमारा मिश्रण जो है वो ठंडा हो गया है और यहाँ पर इसको हम ग्राइंडर में डालकर पीस लेंगे। तो यहाँ पर एक कटोरी हमने विनेगर लिया है, ये वाइट विनेगर है। इसमें थोड़ा सा डालकर इसको पीस लेंगे, उसके बाद फिर इसमें हम थोड़ा सा डाल लेंगे और इसको फिर पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमने पूरा एक कटोरी भरकर विनेगर लिया है। इसी तरीके से यहाँ पर हमारा चिली सॉस बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए इसको छान लेते हैं। इसमें कोई मोटे पार्ट्स रह जाएँगे मिर्च के तो वो इसमें निकल जाएँगे। तो यहाँ पर हम एक बाउल लेंगे और अपनी छन्नी रखकर इसको हम छान लेंगे। तो यहाँ पर हमको बिल्कुल मार्केट जैसा चिली सॉस मिल जाएगा। छन्नी में जो ये मोटा मोटा सा है, इसको जो है मैं एक बार ग्राइंडर में डालकर और थोड़ा सा विनेगर डालकर इसको एक बार और हम चला लेंगे तो ये भी हमारा पेस्ट बनकर अच्छे से निकल ही आएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना बढ़िया सा हमारा स्मूथ सा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो इसको आप महीने महीने भर तक स्टोर कर सकते हैं। और अब रमज़ान के लिए ये आप चिली सॉस बनाकर रख लें तो आपको चाट, पकौड़ी और किसी भी स्नैक के साथ खाएँ। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताएँ और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।